हेलो दोस्तों, तो आप सबका बहुत बहुत वेलकम करती हूँ फिर से एक नई वीडियो में। इस वीडियो में मैं लेके आई हूँ ये khasta मीठा स्नैक्स की रेसिपी जो कि बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। ये देखने में जितनी सुंदर होती है, खाने में उतनी ही टेस्टी भी होती है।
और ये स्नैक्स बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है, तो ज़रूर सीखिए और आप भी बनाइए ये बहुत ही khasta मीठा स्नैक्स की रेसिपी।
तो चलिए शुरू कर लेते हैं। मैदा ले लिया है मैंने एक कप, एक कप मैदा ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच कोकोनट पाउडर को। तो नारियल और का बुरादा मैंने इसमें डाला है और मैं इलायची डाल रही हूँ कम से कम चार कुटी हुई, और इसमें डाल रही हूँ मैं चार बड़े चम्मच पाउडर शुगर को। और अब इसमें मैं तेल को डाल रही हूँ जो कि है पाँच बड़े चम्मच, और तेल को भी डाल दिया है। अब चलिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है और इसका अच्छा सा मोयन बन जाए, इसलिए इसे बहुत अच्छे से हम लोग पूरे आटे में मिक्स कर लेंगे। और कुछ इस तरह का बनना चाहिए, देखिए तो इस तरह का होना चाहिए। और तो हमारा मोयन बहुत अच्छा बना है और इस ये बहुत ही khasta बन के भी तैयार होगा। ऐसे पानी मैंने डाल दिया है और पानी डालकर गूंद लेंगे इसको, जैसे आटा गूंदते हैं वैसे ही गूंद के तैयार कर लेंगे इसको। तो इस तरह से हम लोग गूंद लेते हैं। जो कोकोनट हमने इसमें डाला है वो बहुत ही अच्छा टेस्ट लेके आएगा इस स्नैक्स के अंदर। देखिए गूंद चुका है और इसे मैं अब ढक दूंगी। कम से कम 20 मिनट के लिए आप इसे ढक के छोड़ दें और इसे सेट होने के लिए रख दें। 20 मिनट के बाद इसे हल्का सा और गूंद लेंगे। बस कुछ सेकंड आप इसे गूंद लीजिए, मसल लीजिए ताकि ये चिकना हो जाए। अब मैंने आटे की चार लोई बनाई है, बराबर बराबर मैंने इन लोइयों को बनाया है। आप देखिए, तो ये चार लोई मैंने बना ली है और सबको हमें बेलना है। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा सूखा आटा इस्तेमाल करेंगे और इसे बेल लेंगे। चारों को बेलना है हमें। तो मैंने थोड़ा सा सूखा आटा डाला है बोर्ड पर और अब मैं इसे बेल रही हूँ। तो चारों को हमें ऐसे ही बेलना है। ये देखिए तैयार हो गया है। तो इतना इस तरह का मैं बेल रही हूँ और चारों को ऐसे ही बेल के तैयार करेंगे। किसी प्लेट में रखते जाएं। ये मैंने एक बेला और तीनों को ऐसे ही हमें बेलना है। ये दूसरा मैंने बेल लिया, इसे भी रख देती हूँ। और ये तीसरा, और अब ये रहा चौथा। तो चारों मैंने बेल लिया है और एक प्लेट में रख दिया है। ये देखिए, ये चारों मैंने इस प्लेट में बेल के रख लिया है। अब मैं आगे का प्रोसेस आपको बतलाती हूँ। तो बोर्ड में इन चारों को हमने जो बेला है उसको हमें लेना है। तो पहला रखा और उसके ऊपर तेल लगा दिया ब्रश की मदद से। तेल लगाने के बाद दूसरा रख दिया और फिर से तेल लगा दिया अच्छे से। और उसके बाद फिर से हमने तीसरा रख दिया और फिर वही करना है, तेल लगाना है और फिर चौथा हमें ऐसे ही रख देना है। बस हो गया। अब इसे हल्का सा और थोड़ा सा बेल लेते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मोटा लग रहा है। हल्का सा बेल लेते हैं इसे। ये रहा, ऐसा बेल के मैंने तैयार कर लिया है और अब इसे हम लोग काटेंगे। तो काटने का प्रोसेस आप देखिए मैं कैसे काट रही हूँ। ये देखिए, तो ये चीज़ आप देख के ही समझ पाएंगे कि कैसा मैंने इसे काटा है। और इतना काटने के बाद फिर से मैं इसे कट कर रही हूँ। तो हमें इसे और पतला कट कर लेना है कुछ इस तरह से। तो मैं सबको इसी तरह से बीच-बीच में से और कट लगा दे रही हूँ। ये रहा, बस ये लास्ट वाला ये हो चुका। और मैं आपको दिखला रही हूँ ये कितना पतला कटा है। एक एक पीस देखिए कुछ इस तरह का कटा है। अब इसे हम लोग कुछ इस तरह से रोल करेंगे, ऐसे घुमाते हुए, और पतले वाले हिस्से को थोड़ा सा पानी लगा करके हमें इसमें चिपका देना है, नहीं तो ये खुल सकता है। ये देखिए डिज़ाइन देखिए आप कितनी सुंदर आई है। तो इसमें अब हम लोग मैं इसके एंड में पानी लगा दिए और इसको ऐसे दबा के चिपका दिया। ये देखिए एक तैयार किया है मैंने, तो देखने में कितना प्यारा लग रहा है ये। और ऐसे ही हमें सबको तैयार करना है। ये दूसरा भी मैं दिखला देती हूँ आपको। इस तरह से घुमाते हुए हमें पतले वाले हिस्से को बाद में ऐसे लपेटना है और थोड़ा सा पानी लगा करके इसे हमें चिपका देना है। बस ये हो गया। तो दो मैं आपको दिखा चुकी हूँ, तो बाकी आप ऐसे ही बना लें। ये देखिए पूरा मैंने बना के तैयार कर लिया है और इसे अब हम लोग फ्राई करेंगे। लग रहा है ना कितना सुंदर। तो ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। कोकोनट डाल देने की वजह से और भी ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है इसका। तो चलिए हम लोग मीडियम हीट ऑयल में इसे फ्राई कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से बुलबुले आ रहे हैं और आपको भी तेल को इतना ही गर्म रखना है, बहुत ज़्यादा गर्म कर दीजिएगा तो बाहर से तो ब्राउन हो जाएगा पर अंदर से कच्चा कच्चा सा रह जाएगा। तो ये देखिए इसको मैं किस तरह से डाल रही हूँ धीरे धीरे, और तेल में बुलबुले कैसे आ रहे हैं आप देखिए। इतना तेल गर्म है और मैंने डाल दिया है सबको। अब जब एक तरफ आपको लगे कि हो गया है तब आप दूसरे तरफ इसे पलटे और आपको बीच-बीच में इसे पलटते रहना है और इसी तरह से आपको इसको फ्राई करके तैयार करना है।
तो इसी तरह से मैं बीच में उलट पलट कर दे रही हूँ और इसे फ्राई कर रही हूँ और गोल्डन होने तक हमें इसे फ्राई करना है ऐसे ही। तो ये देखिए अभी कलर कैसा हो चुका है इसका, थोड़ा सा और फ्राई कर लेते हैं। और अब देखिए ये कितना सुंदर सुनहरा सा कलर आ गया है इसके ऊपर। और ये अंदर से भी पक जाता है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि अंदर से नहीं पकता है, अंदर से भी ये बहुत अच्छा पक जाता है। और तो मैंने बनाया और ये बहुत टेस्टी लगता है, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से थोड़ा सा सॉफ्ट रहता है, बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। तो आप भी बनाइए ये बहुत ही खास्ता सी मीठा स्नैक्स की रेसिपी और मेरे चैनल से जुड़े रहिए आप बहुत तरह की स्नैक्स की रेसिपी देखने के लिए, केक से रिलेटेड बहुत सी जानकारी पाने के लिए, केक प्रीमिक्स की जानकारी हो या व्हिप क्रीम की जानकारी, हर एक तरह की जानकारी, केक जेल बनाने की जानकारी, हर एक जानकारी आपको मेरे चैनल पर मिलेगी। तो आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन ईजीली आपको मिल जाए। तो मिलेंगे हम लोग फिर से ऐसी ही रेसिपीज़ के साथ। Thank you.